वन्ने मातरम मैं पूरण चंदारिया अर्शनी केंटीन में आपका स्वागत करता हूँ अभ्यम.com हमारा मार्केटिंग प्लांग जिसके अंतरगत हम लगातार परियास कर रहे हैं कि अभ्यम परिवार के सदस्यों को एक से बढ़कर एक बहतर सुविधाय दी जाएं ताकि वे 200 points का अपनी लगातार purchasing करते हुए अपने लिए pension तयार करें उसी कड़ी में एक लगातार requirement थी कि केंटीन मेनेजर को basket बनाने की सुविधा दी जाए हमने उसकी त्यारी कर ली है और उसी के बारे में ये वीडियो में आपको बना कर दे रहा हूँ और इसके माध्यम से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ पर तेक कंटीन मेनेजर ध्यान से देखे आप अपने software में कैसे basket त्यार करेंगे ये पहली sheet है आपका ये dashboard खुलता है इसी dashboard में सबसे उपर आपके लिए ये button बनाया गया है create basket जहां से देखे create basket पे आपको click करना है और बहुत ही दो तीन steps के अंदर आपकी basket तयार होकर बिग जाएगी अभी आप basket current में तयार करके sale करेंगे और कुछ समय बाद हम आपको सुईदा देने वाले हैं कि उसी basket को आप save करके रखेंगे उसे चाहें जितनी बार बिलिंग कर सकते हैं अभी इसके दोरान आप हर ग्राद के लिए अलग अलग basket का बिल कैसे काटेंगे ये समझने की कोशिश करें create basket में यदि आप जाते हैं उसके बाद आपको ये दूसरी slide दिखाई देगी दूसरा page दिखाई देगा जिसके अंदर हमने दिखा रखा है category A category A के अंदर हमने अभी चार product add किये हैं और ये category A हमारे company के product है जो national level पर हमारे माध्धन से courier किये जाएंगे या फिर आप चाहें तो इसे ले कर अपनी canteen में रख सकते हैं एक product category A का और बाकी product category B के अंतर गत आपको रखने होंगे तो category A में आप यदि एक product select करते हैं उसके बाद आप अगले page पर जाएंगे अगली page के अंदर आपको category B जो की आपकी canteen की पूरी inventory दिखाई देगी अब इस category B के अंतर गत आप जो भी product जितने भी product add करना चाहें कर सकते हैं एक product add किया दूसरा किया तीसरा किया चोथा किया प्रन्तु इसमें आपको यहाँ पर amount भी और PV भी बनते हुए दिखाई दे रहे हैं इसके अंतर गत जैसे आपके 200 PV का यह बासकेर तयार होगा तो आपको next message आजाएगा और उस message में clear होगा कि now your basket is ready आपकी basket तयार है यहाँ हमने एक open offer दी है आप चाहें तो इस basket को वही 200 PV पर close करके sale कर सकते हैं अगर आप चाहें तो इस basket के अंदर और भी product add कर सकते हैं जैसे जैसे product add करेंगे जहाँ पर message आएगा आपकी cart जो है successfully add हो रही है और basket तयार हो गई है अब इसके अंतरगत जहां आपको PV भी पूरे दिखाई दे रहे हैं लगातार और उसके बाद वही same प्रक्रिया है जो कि हम अकसर करते हैं आगे है आपका dashboard में billing की जास विदा होती है वहाँ पर आपको पूरे product जो add की हैं वो दिखाई देंगे उसक अरे product की billing हो गई दो तरीके से इसमें भी payment कर सकते हैं अपने wallet से भी कर सकते हैं चाहे तो customer से QR code के अंतरगत भी ये QR code के अंतरगत और अगर आप चाहें तो wallet को select करके भी आप billing कर सकते हैं और उसके बाद आप customer की ID select करेंगे और QR code से किया है तो उसका screenshot भी upload करेंगे बहुत ह इस अधारन तरीके से हमने इसे बनाया है ताकि आप अपनी canteen में अपनी सुविदान उसार canteen में ग्रहा की सुविदान उसार बास्तिर तयार करके 200 PV का जो requirement है हर को पूरा करें और जो उसकी जुरूरत है लक्षे है राशन की खरिदारी पर pension उसको असानी से अचीव करें और एक maximum pension को प्राप्त करते हुए अपने जीवन को secure करें मुझे उमीद है इस education के वीडियो के माध्यम से आपको समझ आया होगा और आपसे निवेदन है कि आप इस परकार किस subject पर वीडियो चाहते हैं ताकि आपको समझ आ सके दूसरों को बता सके पिर पर वो message भी हमारी help line पर करें हम लगातार इस तरह से अब educational और training के वीडियो आपको देते रहेंगे ताकि आपको अपने इस तर पर काम करने में कोई दिकत ना आए और हमारी help line को भी इसमें सायता मिले मुझे अमीद है इस परकार हम सब मिलकर अपने इस mission को आगे बढ़ाएंगे चुकि हमारा commission सबको pension आओ मिलकर आगे बढ़ें धन्यवाद जय हिंद